शह जात्म स्वरु परम्गुरू स्री जैसिंगबय उजम्षी पुज्यस्री जुठाबयना मोटाबयांगे अम्दाबाद राध्नगन्ना स्रिमन्त और दिमन्त पाच्मा पुछाएवा और संग्नाएक अग्रणी माजन गणाता परन्तु व्यवारिक मोटाई और संबाध्नाएक आगेवान और विचक्षन पुरुष गणाता हुआती लोक व्यवार और लोक परिच्वे घणों और तेती खास अंतरमुक्त थवानों समय फाल बेल नहीं अगास अस्रम्मा वर्षो सुधी पुझ्य प्रभुस्रीजी और पुझ्य ब्रह्मचाई साथे समागमनों लाप पायमे आता अने आ समागमना फ़ल रुपे अने अगल जता वचनामुरुत वात्ता विचारता परमकुपाल्दोने अलोकिक दशा प्रत्य अहोब वायो स्रत्ता वत्ती जाली वर्षो सुधी सत समागम चालूरयो जिन्दगिना पात्ला वर्षोमा आत्मकल्द्यान साद्वा अघास्च्ष्यत्रे तेवय निवृत्ति पण साथी अघास्च्ष्यत्रे वोयर माँ गुरु मंदिर नू भुमिगुरु बंधावनों सोबग्य ड़ैसिंगबय निप्राप्त ययोतु पुज्य जुठाबायना स्मना थे आ भुमिगुरुमा परमकुपाल्जोनी आरस्तनी पदमासनवाली प्रतिमाजी 7.144 जेट सुध पाचम तारिक 24-5.198 विष्णिदी से पदरवमा आवियती अहित्यासिक गट्नाना सोल डिवस अगाव अगाश्टेश्ने आप्रतिमाना प्रतम दर्शन थताज पुज्य ब्रम्चरीजी उल्लासित वृत्तिय भाविभोर थे जता पद बनेवु आज गुरु राधने गाईये गोरोवे जेसिंग बाये गुरु मंदी ना भुमिगुरु साथे पदुकाजी और त्रने चत्रियोपन करावियती पुज्य जुठाबायना स्मनार थे अगास अस्रमा एक मकान नंबर तेर बंधैयू और अस्रमने अरपन किरुवतु अम्दावादमा दिल्ली दर्वाज बाहर लाल बंगला तरिके उलखातु मकान स्वन्त उगनिसोने पंच्योतेर मा जुठाबायना स्मनार थे बनावड़ेगू अत्यारे तेसिमा द्राज्चंद्र गुरु मंदी तरिके उलखाई चे पाविक जिग्नास हुओ दर्शन करता इत्यास ताजो करे चे अन स्रद्धामा वधरो करवान वारिक निमित्त चे जोके तेओ परमकुपालदयना प्रत्यक समागमना लाभरती आता पोताने गेर अवभावती कुपालदयने जमाडे पन चे पन संपरदयने एक दिवाली बै साध्वी समक्ष परमकुपालदयना गुणग्राम गाता ते साध्वी जी एक कुसंग रूप जहर निकणी नाखी कि जे हो ते पन छेवटे स्रिमद एक गुरुवस्त च्छने अजू त्याक्यां लिदो जे आ घटना बाद परमकुपालदयो पर ते जोये वो भावतो न उलटियो पन जेटलो अतो तेमा पन उना पावी गई तिमद राज्चंद्र वचनामुद ग्रंथ ने पल्ली अवरुती बार पड़ी तेर जैसिंग बैने ते बेट रुपे मली पन ते तेमने अब्रायू पर मुकिरी थी आगल जता पुर्वपिने अने प्रभूस्री जी अने ब्रह्मचारी जी ना सत्संग समाग में प्रह्मकुपालदयो ओलखान थवा लेगियो तियार बाद एक वेड़ा ते हो कहे चे बद्धाने बदू मलजो पन कुसंग ना मलजो आ उद्गार से जेसिंग बैना अंतरना उंडान सी पष्चाता पुरोक निकला था प्रग्नाव बोधना छेतालेश्म पुष्मा पुझ्य ब्रह्मचाजी लखे जे बढवू बलू अगनी विशे के जेयर पी मरवू बलू के डूबवू दरिये बलू वासी संगे एकलू वस्वू वने तेतो बलू पन सेवो कुसंग ना संकट नडे सव एक बव मिथ्यात व नड़तू बहु गणा तेवो कहता के बुले चुके पन कोई ओच संग ना फंदामा फसाशु ने तेर अड़ता अड़ता जनावता के धर्म पाम्मा मा कुसंग ये मुट्टम मुटो अंत्रय चे पोताने गेर बगवां पदरेल ते याद करी तेवो कहता के मैतो कूपावल्दने मारेगेर जमेडया अने आक्ता सक्ता पन करेल अच सत्नम उजेर गणा काल थता पन न गयू तेवो दर्द बर्यावाजे कहता जूठाये तो पुर्वना संस्कानले ने वेराग्य उपासी पोतानी अंत्रंग देशने बहुबू उपर उठावी उगरिबयन पन संस्कार्य ने वेरागी उच्चो जीवू एटले सुशिल वर्तन थी वर्ती शान्ति पुर्व गणुज भक्त नुबातु बंधियू तेवो नी एटले के जूठावायन उगरिबयनी हैतिमा ते बन्यने प्रणामो नज पिछानी शेक्या एम तेवो कहता पुज्य प्रभुस्री जी जैसिंग भयन एक पत्रमा सनावाद मध्यप्रदेस्ति लखी जनावेचे के संसार्म मान मोटाय माटे जगतना जीवो काल गतित करेचे अने तेथी आत्मा बंधन ती छूटतो नती ते माटे आप जेवने तो जागरूती करतेवेचे जी जे करवानूँचे ते रहे गियू तो पची मडे ते विशेकाएक विचारू एम प्रभुसिजी बोधेचे मंड़ादा थी एक पत्रसी जैसेंग एउपर लगता प्रभुसिजी लखावेचे कि सुक्ष्म मायाती आजिव छेत्राई जेई उरुत्तिमा भूलकाईचे मुँँ समझूचे मुँँ जाणूचे ये आदिया जीवमा दोष्ताईचे ते नहीं समझायाती जीव भूलेचे विजायक पत्रमा लखिव अक्को दिवस आव्यवस्ता ने तेव्यवस्ता येम कर्याकरवमा शू आत्मीचे आत्माने कालजे राखवनीचे आगल लखेचे तमे मारी प्रकूर्ती सबंधमा पूछो चो मारो आत्मा तो आनननी खाण चे अनने शरीर्तो बिचारू कोई दिवस सुखी रहतू नती सदाय माहा दुखिच्छे पुझ्य प्रभुसिजी नो पुझ्य जेसेंग बयुपर नो आ पत्र मांगी मा तेवने गणो उप्योगी निवडेल येम पुझ्य ब्रम्चाजी क्याता दे विलेना आगला वर्ष पुझ्य प्रभुसिजी अम्दावाद मुका में सवन्त उगण सो एकाणुमा आता त्यांती लखे चे कि अमने ब्याशी वरस्त्या जव्या छली शिकामन लक्षम लेशो तो इत तशे अमारी पेठे जेसिंग ब्यानी पण उम्वर थाई छे तेमने पकड करी छे ते तमारे सर्वेने करवानी छे आगल जता पुझ्य अने पुरुशार्थने योगे जेसिंग ब्यानी अध्यत्मदशे वत्ती चाली तेवी के एक पत्रमा पुझ्यस्री ब्रमचरी जी को एन्ने ममुक्षो ने टाकी जनावे छे के पुझ्यस्री जेसिंग ब्याई बचे तेम लागतू न थी लोकी ग्रिते संथारो करीरेलेला साधूबगेरेने लोको वांध्वा दोडे छे तेना करता आतो सच्चा पुरुष्ण आस्रित ने अंति मवस्ता केवी होई ते जानवानों अने कहीं आपनने आखरवक्ते काम्मा आवे तेवु शिख्वानों प्रसंग छे अली बिजायक पत्रमा लेख्यु छे के पुझ्यसी जेसिंगबय ने वेदनिय करमा भारे होवा छे तेमने पुरुषार्थ तेमने पन अठावे तेवो छे मानगीमा पन भावयापरमा खोड जये तेमन थी सगा ओलखिततर पूर्ठ फेरवी परमकौल्देना मार्गनु आराधन एक निष्टे करवा मेंडु छे परमकौल्देविना ने प्रभुसिजी ने आस्रे अन्यने अर्तधियां था तिवा संजगमा तेवो धर्मद्यान में छे जी तेवो चमतकार आकलिकालमा प्रत्यक्षन अजिर जुवाई छे एम जेसिंग्बानी देशांगे पुझ्य ब्रमचारजी नोंदे छे पुझ्यो जेसिंग्बानी तब्यत गणी नरम छे पन मनोवबल मन्ता पामिउ नती ते जुवानोने शिखमन लेवा द्रष्टांत छे जी वृद्धावस्ता वेद्नान अश्यक्ति छता धर्मकर्त्यमा तेवो परायन छे एम ब्रमचारजी लखी जानावे छे पुझ्यो जेसिंग्बाई पुझ्यो प्रभसिजी नयोगे परमात्प्रमी बेनाता ते वे लगूता केल वियाती भक्ति ना बढ़े पाथलू जीवन ते वे सुधारी लिद्वोत् पुझ्य ब्रमचारजी लखे जे छेल्ला दिवसों मा हूं अमधवाद गयो पन तेमनु चित्त ठेकाने नही रेतू ओवाती एक दिवस रोकाई अगास पाचो फिरो पन छेल्ला दिवसों श्यांति मा गया अने छेल्ला त्रण दिवस तो आहर पणईनो पन त्याक करे आखनु तेज घटी गेलू ते पन छेल्ले वधियू अने पक्ति मा ध्यान राखता अने माला फेरावता अता एक वखत अगास असरम न आमुक ट्रष्टी होए जेसिंग बै ने कयू कि आ ब्रहमचार जी दामन तरब जाये चे अने लोको त्यां एने नमस्कार आदी करे चे अने बिजू विशेश पनूपन करे चे ते यग्या थतु नथी अवे तेवने रजया आपी दिये छूटा करिये चे जिंग बै तूर्त जवब आप्यो कि ये बेगदारी ने पुझ्य प्रभुसी जी मुख्य ब्रहमचारी सौपनी कई धर्म सौप्यो छे आपने एमना माटे कोई विकल्प करवाद नहीं आपने एमने शिखमंदेवा यग्यनती हवे ए बाबत मार चर्चा करवा मारी पासे आवशो नहीं आँगेनो रोचकित्यास दामन्ती प्रसिद्ध पुझ्यसी ब्रहमचारी जीवन ज्योती ए पुस्तिकमा आले खायेल छे शाहजात्मस्वरूप परमगुरु